तो आइए अब स्टार्ट करते हैं हम chapter number 13 NCERT Intext exercise. तो Intext की जो एनसीईआरटी की बुक है जो हम उसके अंदर दे रखे हैं क्वेश्चंस, उनको हम सॉल्यूशन करेंगे। Chapter 13 कर रहे हैं magnetic effect of electric current. तो आते हैं हम सबसे पहले पेज नंबर 224। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट यहाँ पे, why does a compass needle get deflect when brought near a bar magnet. यदि हम बार मैग्नेट के पास लाते हैं निडल को कंपास के, तो वो डिफ्लेक्ट हो जाती है। तो क्यों होती है डिफ्लेक्ट? तो इसके लिए आंसर करेंगे हम, the magnetic compass needle and bar magnet both have magnetic field. दोनों उनके क्या होते हैं, मैग्नेटिक फील्ड रहेंगे। When they brought near to each other, जब उनको दोनों को हम पास लाते हैं, these magnetic field interact each other, तो वो मैग्नेटिक फील्ड है वो इंटरेक्ट होने लगता है, तो वो वर्किंग में आ जाता है, तो giving the deflection in the needle, और वो निडल में क्या डिफ्लेक्शन देता है, जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, क्वेश्चन 228 पेज पर है। तो draw the magnetic lines around a bar magnet. तो आपको ये डायग्राम बनाना है सीधा सीधा। तो एक हमने बार मैग्नेट ली है और ये क्या हमने इसके लिए मैग्नेटिक लाइंस ड्रॉ करनी है। तो क्या होगा, हमारे जो साउथ पोल होता है उसमें लाइंस एंटर करती हैं और नॉर्थ पोल से लाइन निकलती हैं, और ये क्या क्लोज लूप फॉर्म करती हैं। तो इस तरह से आप बार मैग्नेट का डायग्राम बना सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी पेज पर करते हैं, list the property of magnetic field lines of force. तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की आपको क्या करना है, प्रॉपर्टीज़ बतानी है। तो स्टार्ट करेंगे पहली प्रॉपर्टी, आउटसाइड द मैग्नेट। जैसा कि आप देख सकते हो ऊपर वाले डायग्राम में, बाहर outside the magnet the magnetic lines are directed from N pole. तो लाइंस क्या हमारी एन पोल से क्या निकलती हैं, towards the S pole, N से निकल के एस पोल की तरफ चलती हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं ऊपर वाले डायग्राम में। तो यहाँ पे लाइंस क्या हो रही है हमारी एन पोल से निकल रही हैं और एस पोल में क्या हमारी इंटर कर रही हैं। सेकंड प्रॉपर्टी है magnetic field lines at any point in the direction of magnetic field at that point. तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं किसी भी पॉइंट पर क्या होती हैं वो in the direction of magnetic field, magnetic field की डायरेक्शन में होती हैं जो हमारी मैग्नेटिक लाइंस हैं। नेक्स्ट पॉइंट है the relative strength of magnetic field is given by the degree of closeness. जितनी लाइंस पास रहेंगी उतनी क्या हमारी जो मैग्नेटिक लाइंस है वो क्या कह सकते हैं हम कि वो स्ट्रॉन्ग है, वो क्या है स्ट्रॉन्ग रीजन फॉर्म करती हैं। लास्ट पॉइंट है no two magnetic lines can never intersect each other. कोई भी दो लाइंस कभी भी इंटरसेक्ट इस तरह से क्रॉस नहीं करेंगी। तो ये क्या हमारी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की मेन प्रॉपर्टीज़ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसी में थर्ड, जो हमने लास्ट क्वेश्चन किया था, लास्ट प्रॉपर्टी की थी वही, why don't magnetic lines of force intersect each other. तो क्यों नहीं कट करती हैं वो एक दूसरे को, इंटरसेक्ट नहीं करती हैं। तो no two lines are found to cross each other, कोई भी लाइन है वो क्या क्रॉस नहीं करेंगी। क्यों नहीं करेंगी? इफ दे डिड, यदि वो ऐसा करती हैं तो it would means that at the point of interaction, जहाँ एक लाइन ये हमारी और एक लाइन ये है, तो ये जो पॉइंट है इंटरेक्शन का, the compass needle would point towards two direction. तो कंपास निडल यहाँ पे क्या दो, दो डायरेक्शन शो करेगी, विच इज़ नॉट पॉसिबल, जब भी नहीं हो सकता। इस तरह से क्या हमारी कभी भी इंटरसेक्ट नहीं कर सकती हैं। आप इसे डायग्राम के थ्रू देख सकते हो, लाइन वन है और ये लाइन हमारी टू है।
नेक्स्ट पेज पर चलते हैं अब हम, पेज नंबर 229 और 230। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है इस पर, consider a circular loop of wire lying in a plane, plane में लाइन में है ऑफ द टेबल, किसी टेबल पे सर्कुलर लूप रखा हुआ है, तो let the current pass through the loop clockwise. तो यदि हम उस लूप में करंट को फ्लो कराते हैं क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो apply the right hand rule, तो राइट हैंड रूल को लगाते हैं to find out the direction of magnetic field, magnetic field की डायरेक्शन निकालने के लिए inside and outside the loop. तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस के लिए हम किस लॉ को हम अप्लाई करेंगे इनसाइड आउटसाइड निकालने के लिए। तो देखते हैं हम इसके लिए answer. The magnetic field line have shown in the figure, तो आप ये डायग्राम देख सकते हो। एज राइट हैंड रूल, तो राइट हैंड रूल को हम यूज़ करेंगे इसके लिए। We find the inside loop, तो इनसाइड लूप क्या रहेगा, the magnetic field lines are directed perpendicular to the plane. तो इनसाइड है, अंदर से देख सकते हो आप, यहाँ पे अंदर एक यहाँ टू बार्स द अंदर की तरफ रहेंगी, परपेंडिकुलर रहेंगी inward direction. Outside the loop, loop के बाहर the magnetic field lines are directed out of the page, और यहाँ से क्या रहेंगी, ये बाहर की तरफ रहेंगी, आउट ऑफ द पेज. तो ये आप डायग्राम बना सकते हो और राइट हैंड रूल को यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो और इस तरह से ये डायरेक्शन निकाल लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड इसी पेज पे। The magnetic field in a given region is uniform, uniform होती है, ड्रॉ डायग्राम रिप्रेजेंट। तो किस तरह से यूनिफॉर्म होती है इसके लिए आप डायग्राम ड्रॉ करो। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हो, ये क्या हमारी मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स हैं बी, ये क्या है यूनिफॉर्म है, एक ही डायरेक्शन में है। Question number three, choose the correct answer, आपको करेक्ट आंसर बताना है कि the magnetic field inside a long straight solenoid carrying current, तो अंदर क्या करंट रहता है, तो आंसर रहेगा इसका D is the same at all point, जो सभी पॉइंट पर रहेगा वही क्या रहेगा, इनसाइड रहेगा लॉन्ग सोलेनॉइड के। तो आप ये डायग्राम में देख सकते हो uniform magnetic field. Next page पर चलते हैं हम 231 और 232 पर। Page question number first, which of the following property of the proton can change, कौन सी प्रॉपर्टी है जो प्रोटॉन की वो चेंज होगी while it move freely in the magnetic field, जब वो मैग्नेटिक फील्ड में मूव करेगा। तो यहाँ पे आएगा आपके दो आंसर हैं, क्योंकि वेलोसिटी है वो भी चेंज करती है, वेरी करेगी, और मोमेंटम भी चेंज करेगा। जब वेलोसिटी चेंज करेगी तो मोमेंटम भी चेंज होगा, क्योंकि मोमेंटम पी इक्वल टू रहता है एम वी, तो जब वेलोसिटी को हम चेंज करेंगे तो मोमेंटम भी चेंज होता है। तो आपका आंसर डी आ जाए, सी और डी। सेकंड क्वेश्चन करते हैं, इन एक्टिविटी, एक्टिविटी दे रखी है 13.7, how do we think the displacement of rod A B will be affected if, तो डिस्प्लेसमेंट किस तरह से इफेक्ट करेगा। तो पहला पॉइंट है इसमें answer, if the current in the rod A B is increase, यदि हम करंट को बढ़ा रहे हैं, पहला क्वेश्चन, तो क्या होगा, displacement will be increase, current बढ़ाएंगे तो डिस्प्लेसमेंट भी बढ़ेगा। Second point, a strong horse shoe magnet is used, यदि हम हॉर्स टाइप की जो हॉर्स की नाल रहती है, घोड़े की नाल रहती है, उस टाइप की मैग्नेट यूज़ करते हैं तो क्या होगा, the displacement of the rod will be increase, तब भी डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, इंक्रीज होगा। Third point, length of the rod A B is increase, यदि लेंथ को बढ़ाते हैं तो क्या होगा, force acting on it will increase, force बढ़ेगी और डिस्प्लेसमेंट भी क्या होगा रॉड का, वो भी बढ़ेगा। तो इस तरह से आप डायग्राम में भी इसे देख सकते हो।
Question number third, a positively charge particle, कोई पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल है, जैसे कह सकते हैं alpha particle, projected towards the west, west की तरफ हम प्रोजेक्ट कर रहे हैं, is deflected towards the north, और वो नॉर्थ की तरफ डिफ्लेक्ट हो रहा है by the magnetic field, magnetic field से। तो डायरेक्शन ऑफ magnetic field, तो magnetic field की डायरेक्शन क्या है, तो ये हम लगा सकते हैं फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल से निकाल सकते हैं। The direction of magnetic field is vertically upward. तो फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल देखिए आप और डायरेक्शन आप निकाल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं पेज नंबर 233। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है यहाँ पे, state Fleming's left hand rule. आपको फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल बताना है कि क्या होता है लेफ्ट हैंड रूल। तो आप पहले तो ये डायग्राम देखिए, डायग्राम में जो हमारी थंब है, वो जो थंब है, जो लेफ्ट हैंड की जो थंब है वो बताती है आपको मोशन के बारे में। फर्स्ट फिंगर है वो magnetic field के बारे में बताती है, और जो हमारी मिडिल फिंगर है वो हमें करंट की डायरेक्शन बताती है। तो हम इस तरह से हम करंट, फोर्स और फील्ड इस तरह से हम बना सकते हैं। तो यही आप यहाँ पे फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल में आप शो कर सकते हो कि जो नेक्स्ट अब यहाँ पे है second, what is the principle of electric motor. Electric motor है उसका प्रिंसिपल क्या होता है, तो the working principle of the electric motor is based on the magnetic effect of the current. Magnetic effect of current पे बेस्ड होता है इलेक्ट्रिक मोटर का। एक current carrying loop experience a force, जब भी किसी भी लूप में से करंट पास होता है तो उस पर एक फोर्स अप्लाई होती है और उस फोर्स के कारण क्या होता है वो लूप रोटेट करेगा। The direction of the rotation, किस तरह रोटेट करेगा वो क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज, वो हम फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल जो हमने अभी ऊपर बताया उसे हम यूज़ करेंगे इलेक्ट्रिक मोटर में और उससे हम इसकी डायरेक्शन निकाल सकते हैं। तो ये हमारा प्रिंसिपल है इलेक्ट्रिक मोटर का। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे question number three, what is the role of the split ring in the electric motor. Electric motor है उसमें स्प्लिट रिंग लगाई जाती हैं, तो उनका क्या रोल है। The split ring in the electric motor acts as a commutator, commutator की तरह वर्क करेंगी। तो कॉम्यूटेटर क्या होगा, commutator reverse the direction of current. तो कॉम्यूटेटर की हेल्प से क्या करते हैं हम, करंट की डायरेक्शन को हम चेंज करते हैं, क्योंकि जो करंट आता है वो एसी आएगा, एक बार प्लस साइकिल एक बार माइनस साइकिल, तो प्लस और माइनस इस डायरेक्शन को हम चेंज करने के लिए कॉम्यूटेटर हम यूज़ करते हैं। Due to this reversible of the current, current की इस रिवर्सिबल के कारण the coil continue rotate in the same direction, इसके कारण क्या होगी, लगातार जो हमारी इलेक्ट्रिक मोटर है वो रोटेट करती रहेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पेज नंबर 236 पे है। पहला question, explain the different way of inducing current in a coil. किसी कॉइल में हम इन करंट को किस तरह से इंड्यूस कर सकते हैं, बना सकते हैं, इसके लिए क्या क्या वे है, मेथड है। तो पहला जो मेथड है वो है if the magnetic field is change, यदि हम magnetic field को चेंज करते हैं अराउंड ए कॉइल, किसी कॉइल के पास, then the induce current is setup, तो उसमें क्या होता है, इंड्यूस करंट जनरेट हो जाता है। सेकंड हम करेंगे if the coil is moved in the magnetic field, यदि हम magnetic field में कॉइल को मूव करते हैं, again the induce current is setup in the coil, तो भी क्या होगा, इंड्यूस करंट जनरेट होगा। थर्ड हम करेंगे if the coil is rotate in the uniform magnetic field, यदि हम magnetic field में रोटेट करते हैं कॉइल को तब भी क्या होगा, वो इंड्यूस करंट जनरेट कर सकते हैं। Next question, ये आप इस डायग्राम की हेल्प से देख सकते हैं। तो नेक्स्ट हम करेंगे पेज नंबर 237 पे, state the principle of electric generator. Electric generator का प्रिंसिपल क्या है? तो electric generator is based on the principle of electromagnetic induction. Electromagnetic induction पर बेस्ड रहता है। क्या है वो electromagnetic induction? When the rectangular coil is rotate, जब भी रेक्टेंगुलर कॉइल रोटेट होगी यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में, तो induce voltage is generate, induce voltage क्या है उसमें जनरेट होगा between the ends of the coil. तो ये क्या हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन है, यानी कि मैग्नेट की हेल्प से हमें electric current जनरेट करना है, उसे कहेंगे हम electromagnetic induction. Second question, name some source of the direct current. Direct current यानी कि डीसी कहते हैं जिसे हम डीसी करंट। तो डीसी करंट के सोर्स बताइए। तो डीसी करंट जिसे हम स्टोर कर सकते हैं उसे कहते हैं हम डीसी करंट। तो किस किस में लगता है ये? सेल में, बैटरी में और डीसी जनरेटर, ये क्या है इसके सोर्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, third question, which source produce the alternating current. Alternating current कहते हैं हम एसी। तो एसी करंट कौन प्रोड्यूस करता है? तो AC generator and the inverter. जो इन्वर्टर लगा रहता है हमारे में, used in the emergency power supply के लिए इन्वर्टर हम यूज़ करते हैं, तो वो क्या करते हैं, प्रोड्यूस द अल्टरनेटिंग करंट, वो हमें एसी देते हैं। Question number 4, choose the correct option. Correct option आपको बताना है। एक rectangular coil of the copper is rotate, copper की कोई वायर है उसे हम, वायर वाली कॉइल है उसे हम रोटेट कर रहे हैं मैग्नेटिक फील्ड में, तो the direction of the induced current change once in each, तो किस तरह से चेंज होती है वो, तो आंसर सही होगा, सी होगा, हाफ रोटेशन। हाफ रोटेशन के बाद वो क्या है, चेंज होती जाएगी उसकी डायरेक्शन। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट रहेगा 238 पेज पर। तो name two safety measure commonly used in the electric circuit. Electric circuit के लिए जो कॉमनली सेफ्टी के लिए यूज़ करते हैं वो बताइए, एंड एप्लियंस, और वो क्या एप्लियंस है। तो पहला हमारा जो टू सेफ्टी मेजर्स हैं वो पहला है use of the earth wire, earth wire का यूज़ करते हैं, एंड प्रॉपर अर्थिंग, और प्रॉपर अर्थिंग आए जैसे। सेकंड हमारा use of the fuse, fuse का करते हैं हम सेफ्टी मेजरमेंट में, वो क्या है M C B, M C B आजकल हम यूज़ करते हैं, पहले फ्यूज वायर था, अब क्या रहती है हम एम सी बी यूज़ करते हैं। तो ये क्या हमारे सेफ्टी डिवाइस हैं दोनों। Second question, an electric oven, कोई इलेक्ट्रिक ओवन है 2 किलो वाट का, proper power rating is operated in the domestic electric circuit. Domestic electric circuit में हम उसे यूज़ कर रहे हैं, जिसका क्या है 220 क्या है वोल्टेज है हमारी जो इलेक्ट्रिक सर्किट है उसकी वोल्टेज, और उसमें जो करंट फ्लो हो रहा है वो क्या है 5 एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है। तो what result do you expect, तो आप क्या इसे ऑब्जर्व करते हो, क्या निकल के आएगा। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, द पावर रेटिंग, तो पावर रेटिंग दे रखी है 2 किलो वाट, इसे क्या हम वाट में बदल देंगे तो मल्टीप्लाई कर देंगे हम 1000 से। जो वोल्टेज सप्लाई है वो क्या 220 दे रखी है, तो हम निकालेंगे करंट क्या होगा, क्योंकि उसने कहा 5 एम्पियर का करंट है, क्या ये पॉसिबल है या नहीं है। तो हम क्या करेंगे, तो current drawn from the electric oven, तो कितना करंट होगा पी अपॉन में वी, और यहाँ से आ गया 9 ampere. The current rating of the domestic is only 5 ampere, जबकि हमने कहा कि इसकी रेटिंग क्या होनी चाहिए 5 ampere. Oven draw a current of 9, जबकि इसमें से 9 एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है, which is more than the current rating से क्या है वो ज़्यादा है, तो सर्किट विल बी डैमेज। तो इस कंडीशन में सर्किट डैमेज हो जाएगी due to the over heating और ओवर लोडिंग के कारण वो क्या है सर्किट हमारी डिफ्यूज हो जाएगी, ख़राब हो जाएगी, डैमेज हो जाएगी।
लास्ट क्वेश्चन है question number three, what precaution should you taken to avoid the overloading of the domestic electric circuit. तो इस ओवरलोडिंग जो हमने ऊपर देखी है, जो ओवरलोडिंग या ओवर हीटिंग हो जाएगी उससे क्या डिवाइस डैमेज हो जाएगी हमारी सर्किट, तो उसके लिए क्या प्रिकॉशंस कर सकते हैं, क्या सावधानी हम बरत सकते हैं। तो पहला है too many appliance should not be connect in the single socket. कभी भी हमें सिंगल सॉकेट में इन्हें कनेक्ट नहीं करना अपने जो घर के एप्लियंस हैं, इलेक्ट्रिक डिवाइस हैं उन्हें। सेकंड, टू मैनी एप्लियंस, ज़्यादा appliance should not be used at the same time, same time पे हमें यूज में नहीं लाने हैं। थर्ड है the family appliance should not be connect in the circuit. जो हमारे फैकल्टी एप्लियंस हैं, फैकल्टी एप्लियंस उन्हें हम क्या है सर्किट में सेम में नहीं कनेक्ट करना है। और लास्ट है fuse should be connected in the circuit. जो प्रत्येक सर्किट है ईच सर्किट में हमें क्या फ्यूज वायर हमें कनेक्ट करना है या फिर एमसीबी कनेक्ट करनी है। तो ये क्या हमारी प्रिकॉशंस है ओवरलोडिंग, ओवर हीटिंग और डैमेज से बचाने के लिए। तो रिवाइज कीजिए आप इस Intext एक्सरसाइज को and get good marks for your science. Thank you.